भारत में आने वाली कारे 2022 स्पोर्टेज, जिमनी, बैल्टा, ग्रेंट जेरो की एल 2022 तकसन 2022 जैसी लगभग 83 आगामी कारे 2022, 202, 2024 में भारत में लॉंच की जाएंगी आने वाली इन 83 कारों में ये है किया स्पोर्टेज, किया स्पोर्टेज एक 5 سीटर एस्यूवी है किया स्पोर्टेज के अपरेल 22 में भारत में लॉंच होने की उम्मीद है किया स्पोर्टेज अलकाजर हैक्टर प्लस और हैक्टर को तक कर देगी कीमत 25.000 recruitment शुणन लाग से शुरू होने की उम्मीद है किया ने भारत के लिए अपने पहले टीवी विग्यापन में स्पोर्टेज को प्रदर्शित किया है स्पोर्टेज अनिवार्य रूप से किया का हुंडाई टक्सन का संसकरण है फिलहाल किया का कहना है कि Sportage भारत में नहीं आ रहा है अगर लॉंच किया जाता है तो यह Jeep Compass, Hyundai Tucson और Mahindra XUV500 के साथ प्रतिस परधा करेगा क्या आपने किया का नया विग्यापन देखा है जिसमें Sportage SUV है? जी हाँ, हम बात कर रहे हैं उसी विग्यापन की जिसमें एक अंतरिक श्यात्री भी है यदि आपने इसे देखा है और सोच रहे हैं कि किया भारत में Sportage लॉंच करने वाली है या नहीं तो हम पुष्टी कर सकते हैं कि ऐसा नहीं होने वाला है Sportage SUV फिलहाल भारत में नहीं आ रही है 2018 में किया ने पहले ही पुष्टी कर दी थी कि वो 2019 में ASP Concept आधारित Compact SUV के लॉंच के साथ भारत में प्रवेश करेगी अटकले लगाई जा रही है कि इसे सितंबर 2019 के आसपास संभावित लॉंच के साथ Trezor कहा जा सकता है यह सबसे अच्छा प्रतिद्वंद्वी होगा देश में विकने वाली Compact SUV Hyundai Creta और हाल ही में लॉंच हुई Nissan Kicks और जल्दी पेश की जाने वाली दूसरी जेनरेशन रेनौल्ट डस्टर जैसी अन्यकारों को टक्कर देती है दूसरी ओर Sportage Kia की वैश्विक लाइनप में एक मध्यमाकार की SUV है जो प्रतिद्वंद्वियों को Hyundai Tucson, Jeep Compass और Mahindra एक SUV पांच सो पसंद करती है Sportage वर्तमान में अपनी चौथी पीडी में है जिसने 2015 में वापस शुरुआत की और 2018 में एक नया रूप प्राप्त किया हालिया टीवी विग्यापन में Sportage Facelift है और यह वो संसकरन है जो 2020 तक भारत में आने की संभावना है Kia ने 2019 की शुरुआत से पहले भारत की योजनाओं का खुलासा किया यहां बताया गया है कि Sportage आकार के मामले में अपने प्रतिद्वंद्वियों की तुलना कैसे करता है Sportage UK Kalpana Hyundai Tucson Jeep Compass Mahindra XUE 500 लंबाई 4,485 mm 4,475 mm 4,395 mm 4,585 mm चोड़ाई 1,855 mm 1,850 mm 1,818 mm 1,785 mm उंचाई 1,645 mm 1,660 mm 1,640 mm 1,890 mm Wheelbase 2,670 mm 2,670 mm Sportage अपने Mechanical और Features को अपने ग्रुप से बलिंग Hyundai Tucson के साथ साजह करता है यह समान 2.0 लीटर डीजल इंजन द्वारा संचालित है और इसमें 6 एयर बैग, एक एनोरमिक सनरूफ Wireless Mobile Charging और एक 10 तरफा विद्योत रूप से समायोज यर ड्राइवर सीड जैसी सुविधाई मिलती है चक्सन के साथ समानताएं हमें यह सोचने पर मजबूर करती है कि Kia Sportage को निकट भविश्य में किसी समय लॉंच कर सकती है चूंकी कार निर्माता भारत में हर 6 महीने में एक नया उत्पाद लॉंच करने की योजना बना रहा है हमें उम्मीद है कि 2020 के अंध तक किया कि पोर्टफोलियो में कम से कम 3 कारी होंगी अगर लॉंच किया जाता है तो स्पोर्टेज की कीमत 16 लाक रुपे से 21 लाक रुपे तक होने की उम्मीद है एक्स शोरूम यह भी पड़े कि अब भारत विशिष्ट इलेक्ट्रिक वहन विक्सित कर रहा है 2022 तक लॉंच होने की उम्मीद